Hello children, welcome back to my YouTube channel. Today I will continue with exercise 8.4. Last class में children हम लोगोंने 4th question तक कर लिया था. आज 5th के 5th से करेंगे. In question 5th, कस A minus sin A plus 1. कस A minus sin A plus 1 upon कस A plus sin A minus 1. This is equal to कस A plus cot A. Again children, इधर हम left hand side को लेकर चलेंगे, क्योंकि देख रहे हो, आप यह बढ़ा है in comparison to right hand side. So LHS is equal to कस A minus sin A plus 1 upon कस A plus sin A minus 1. और अब क्या करेंगे children? इसको देखते हुए dividing numerator and denominator y sin A. sin A से डिवाइड कर देंगे दोनों को. Cos A upon sin A minus sin A upon sin A plus 1 upon sin A. Cos A upon cos A upon sin A plus sin A upon sin A minus 1 upon sin A. अब चिल्रें यह बन गया कोट A और यह हो गया minus 1. कोट A minus 1 और यह बन गया plus cos A. So this is कोट A minus 1 plus cos A upon again कोट A plus 1 and minus cos A. नीचे वाले पार्ट को कुछ भी disturb नहीं करेंगे children इसके बनाने के लिए थोड़ा सापको ध्यान रखना होगा. और 1 की जगब पर हम कोट A और जो हमारा कोट का जो आइडेंटिटी 3-3 आइडेंटिटी में लिखाई थी उसको मैं यहाँ पर यहाँ पर यूज करने वाली हूँ. तो उपर मैं क्या करूँगी पहले लिख लूँगी कोट A प्लस कोसेक A माइनस और यहाँ आइडेंटिटी उसकर लूँगी children और वो आइडेंटिटी हमारी हो जाएगी कोसेक A स्कॉाइर A माइनस कोट A स्कॉाइर A और नीचे कुछ भी disturb नहीं करेंगे children जैसे है इसको as it is लिख देंगे कोट A प्लस 1 माइनस कोसेक A चिक है ना अब यह A स्कॉाइर माइनस B स्कॉाइर है children इसको ब्रेक करेंगे A माइनस B और A प्लस B नहीं जैसे है यह तो ऐसे ही लिख ले रहे हैं कोट A प्लस कोसेके और उसे ब्रेक कर रहे हैं children माइनस A प्लस B और A माइनस B और नीचे जैसे है as it is हम यहाँ पे नीचे निकलेंगे कोट A प्लस 1 माइनस कोसेक A अब देखो दोनों और कोट A कोसेक के common है इसको बाहर निकाल लेते हैं कोट A और कोसेक A को तो कोट A प्लस कोसेक A इसे हमने common में ले लिया children तो common ले लिये तो यहाँ कुछ भी नहीं बचा यहाँ क्या बच गया वन बीच की साइन माइनस कोसेक A और कोट का माइनस और यह माइनस मिलकर प्लस कोट A और नीचे जैसे है children as it is हम नीचे वैसे ही लिखेंगे कुछ भी इसमें changes नहीं करेंगे यह हमारा है कोट A प्लस वन माइनस कोसेक A अब देखिए बच्चो कोट और कोसेक प्लस माइनस कोट और कोसेक प्लस माइनस वन प्लस का तो यह पूरा इसके साथ cancel हो गया और मुझे मिल गया कोट A प्लस कोसेक A और इसे हम लिख सकते हैं this is कोसेक A प्लस कोट A और यही हमारा right hand side था children अगर आप इसको sign cost की help से बनाओगे न चिल्डन तो यह बहुत बड़ा हो जाएगा इसलिए इस कोसेक को मैं कोट कोसेक से बनाई उससे भी बनाओगे तो आपका answer यही आएगा 6th question बच्चों अगर कहीं भी कोई आपको problem हो तो आप मुझे comment box में लिख कर भीजो मैं आपको solution दोगी 6th question जो है इसके अंदर है under root 1 plus sign a upon 1 minus sign a this is equal to 6 a plus 10 a ऐसे questions अभी मिले चिल रहे तो हमेशा इसको rationalize करेंगे left hand side 1 plus sign a 1 minus sign a जो भी नीचे sign है उसके opposite sign से हम numerator denominator को multiply करेंगे है ना multiplying numerator and denominator y 1 plus sign a अब children यह क्या हो जाएगा हमारा यह हो जाएगा this is under root 1 plus sign a 1 minus sign a और multiply करेंगे चिल रहे हैं चिल रहे हैं चिल रहे हैं उपर भी 1 plus sign a यह सब root के अंदर ही कर रहे हैं और नीचे भी 1 plus sign a अब उपर बच्चों whole square हो गया और नीचे तो हमारी identity आ गई यह plus b और यह minus b की तो उपर आ गया हमारे पास 1 plus sign a का whole square और नीचे आ गया चिल रहे हैं 1 minus sign square a and we know that 1 minus sign square a is equal to cos square a so this becomes 1 plus sign a का whole square and upon cos square a अब चिल्रेन यह दोनों root से बाहर आ जाएंगे क्योंकि दोनों हमें square के term में मिल चुके हैं तो हमारे पास आ गया this is equal to 1 plus sign a upon cos a अब यहाँ पर दोनों को हम factors में बात लेते हैं one upon cos a LCM है न जिस तरह से plus sign a upon cos a अब आप सब को पता है चिल्रेन one plus cos a क्या होता है one upon cos a होता है sec a और यह हो गया हमारा tan a so this is equal to sec a plus tan a और यह हमारा जुद था चिल्रेन यह हमारा देखिया आरेचेस था okay children if you enjoyed my video be sure to like, share and subscribe it